Hey friends, welcome back to Parcham, I am Richa और आज एक on-demand वीडियो लेकर करके हम here with you आज हम पढ़ेंगे Paralympics के बारे में, Paralympics की शुरुआत कहां से होती है कौन सी international committee है जो उसे govern करती है उसके बारे में थोड़ा समझेंगे जानेंगे इंडिया की जो starting है Paralympics में वो कब से होती है और अभी तक इंडिया का सफर Paralympics में कैसा रहा यानि कि कितने medals कब हमने जीते कब हमने बिल्कुल participate नहीं किया ये सारी बाते भी हम देखेंगे और फिर हम discuss करेंगे Tokyo Paralympics 2020 और उसमें जो भी medals जितने भी winners ने जीते हैं इंडिया से उनके नाम याद करने की कोशिश करेंगे निमानिक टेखनीक से ताकि इस वीडियो के बाद Paralympics को लेकर के आपको कोई भी confusion, problem या difficulty face ना हो तो चलिए with all these objectives शुरू करते हैं आज की class on Paralympics and Tokyo Paralympics 2020 चलिए तो सबसे पहले देखते हैं History of Paralympics हमने जब Olympics के उपर वीडियो पुरा discuss किया था तब भी हमने देखा तो Olympics की शुरूआत कहां से होती है फिर इंडिया कपसे उसमें participate करना शुरू होता है और फिर हमने इंडिया की पुरी journey पढ़ी थी इससे तरह से Paralympics पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम आगे बढ़े उससे पहले आपके लिए question दे देती हूं तो यह आपके लिए पहला सवाल है अब जब Olympics चल रहे थे लंडन के अंदर 1948 में यह बात कप की है 1948 की तो 1948 लंडन Olympics की जो opening ceremony थी उसमें Dr. Ludwig Guterman एक व्यक्ति थे उन्होंने क्या क्या उन्होंने competition organize करवाया 16 injured servicemen male and female के लिए archery का जो लोग wheelchair बैठे हुए थे उनके लिए उस opening ceremony में पहला एक ऐसा competition लंडन Olympics में चालू करवाया गया archery का और उसको नाम दिया गया उस particular game या competition को नाम दिया गया Stoke Mandeville Games क्या नाम दिया गया Stoke Mandeville Games और यह हाला कि Paralympic word use नहीं किया गया लेकिन एक तरह से एक ground बन गया, एक meal का पत्थर साबित हुआ या milestone साबित हुए यह Stoke Mandeville Games के आगे जाके इन ही को दूसरा नाम दिया गया कुछ सालों बाद और क्या नाम मिला Paralympics तो Paralympic Games की शुरुआत कहां से होती है, नीव कहां रखी जाती है तो वो समझेंगे हम पहले इस चीज से कि 29 July 1948 में जब opening ceremony चल रही थी, London 1948 Olympic Games की, तब Dr. Ludwig Guterman, जो यह picture है यहाँ पे, इन्होंने पहला ऐसा competition और वीलचेर athletes के लिए और यह athletes ex-servicemen and women रह चुके थे, और यह जो competition था यह archery का यानि तीरंदाजी का हुआ और इस competition को क्या नाम दिया गया था, very good, Stoke Mandeville Games और यही games आगे जाके क्या कहलाए? Paralympics कहलाए, कब से कहलाए? अब यह important है, तो Paralympic term कब से use होने लगी इन games के लिए So, Stoke Mandeville Games, Paralympic कहलाए 1960 से 1960 से 48 Olympic, फिर उसके बाद 52, 56, 60 तो 1960 से हर 4 साल बाद होंगे यह भी, ठीक है? सबसे पहले कब हुए Paralympics अगर पूछा जाता है, तो यह पहले हुए 1960 Rome, Italy के अंदर और फिर उसके बाद हर 4 साल में उलम्पिक की तरह ही Paralympic भी और आगरनाईज किये जाने लगे Paralympic का एक पहला रूप या इसका Precursor गेम किस नाम से जाना जाता था, तो Stoke Mandeville Games के नाम से जाना जाता था और उसको बाद में Paralympic का नाम दिया गया 1960 में, यहां तक की बाद समझ में आ जाती है, यह रोम 1960 Paralympics का आपको सर्मेनी दिख रहा है फिर हम बात करते हैं इसकी Governing Body की, जैसे International Olympic Committee है, इसी तरह से International Paralympic Committee भी है यह Paralympics को गवन करती है, यह जब बनी थी, तो इसके Headquarter कहां थे, कब बनी और आज इसके Headquarter कहां है, कौन उसके Head है, यह सारी चीज़े पटाफट से देख लेते हैं तो इस्टैबलिश होई थी यह by September 1989 में, 1989 में, तो यह स्टार्ट हो गए 1960 से Games और जाकर कि इसकी Governing Body बन रही है, 89 के अंदर, उस समय कहां स्टैबलिश होई थी यह IPC, यानि कि International Paralympic Committee, Dussleford, Germany तो जर्मनी के अंदर इसके Headquarters है, उस समय Dussleford में थी और आज की तारिख में यह Bonn जर्मनी के अंदर है, Bonn, ओके, ना पर्पस क्या था, पर्पस क्या होगा इसका, कि यह जो Global Level पे Games होते हैं, इनको Governing किया जा सके, इनको Manage किया सके, To Act as Global Governing Body of Paralympic Movement, Paralympic Movement, Now what is this Paralympic Meaning, यह जो Word है Paralympic, इसका मतलब क्या होता है, तो देखो Para और Olimpics से मिलके Paralympic बनाए, यह तो हमें पता है, Para means, Para means something additional, जो main चीज के साथ में कुछ चीज हो, addition हो, beside, addition to, right, so word Paralympic derived from Greek preposition para, para का मतलब होता है, beside or alongside, जैसे paraphrase हम बोलते है, एक main phrase होता है, एक paraphrase होता है, ठीके, त तो एक चीज जो चल रही है, उसके parallel, या उसके alongside, या उसके साथ-साथ में जो दूसरी चीज चलती है, उसको Para कहा जाता है, तो Olimpics के alongside यह games चलते हैं, इसलिए इनको Paralympics कहा जाता है, meaning समझ में आ गया, okay, तो meaning हुआ Paralympics है, parallel games to the Olympics, और illustrate करते हैं कि कैसे दो movement side by side exist कर रहे हैं, fine, now, at present, जैसा कि मैंने बता है, Bonn, Germany में headquarters है, और इसके president कौन है, Andrew Parsons, Andrew Parsons, Paralympic Parsons, यह छोटा सा clue शायद आपकी exam में का भी मदद कर जाए, Andrew Parsons is the current president of International Paralympic Committee, तो यहां तक तो बात हुई history की, किस तरह से Paralympics की शुरूआत होती है, अब हम बात करते हैं, इंडिया की इंडिया की जैनी कबसे शुरू हुई Paralympics में, कबसे हमने participate करना शुरू किया, और अभी तक, यानि कि 2020 Summer Paralympics तक हमारा किस तरह का record रहा है, वो सब फटा-फट से देख लेते हैं, फिर 2020 Paralympics को हम detail में discuss करेंगे, तो देखे, हमारी शुरूआत होती है 1968 से, 1960 में Paralympics की श 1968 से हमारी शुरूआत होती है, और, सो हमारा first appearance है 1968 में, कहा हुए ये वाले गेम्स, ये हुए इस्रेयल के अंदर, इस्रेयल में तेल अवीव, तेल अवीव, इस्रेयल के अंदरे गेम्स खेले गए, हमारा 10 लोग का contingent गया, इसमें 8 मेल्स थे, 2 फीमेल्स थी, हमारे पास को कोई पदक नहीं आया पर हम पार्टिसिपेट करके आए, ठीक है, तो 1968 स्टार्टिंग ऑफ द इंडियन जर्नी आग पारलिम्पिक्स ठीक है, अब 68 के बाद कब होंगे गेम्स चार साल बाद 72 में होंगे, 72 में ना सर्फ हम पार्टिसिपेट करते हैं, पर हम इंडिया का पह हुए यह गेम्स देख लेते हैं, जर्मनी में 1972 पारलिम्पिक्स गेम चल रहे थे, हीडलबर्ग गेम्स के नाम से जर्मनी वाले गेम्स जाने गए, पैरा स्विमर, मुरली कान पेटकर साहब, जिनकी पिक्चर आप देख रहे हो, मुरली कान पेटकर साहब पहले मेडल लाने वाले व्यक्ति पहला गोल्ड मेडल लाने वाले व्यक्ति सब यही हो जाते हैं ठीक है इन्हों ने गोल्ड जीता 50 मिटर फ्रीस्टायल के अंदर और वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया 37.331 सेकंड्स का ठीक है अब यह इंडिया का पहला मैडल था पैर अच्छी बात गोल्ड था फिर हम 72 हो गया 76 में हमने पार्टिसिपेट नहीं किया 80 में हमने पार्टिसिपेट नहीं किया फिर हम जाते हैं 1984 गेम्स के अंदर और यहां पर हम जीतते हैं 4 मेडल 2 सिल्वर 2 ब्रॉंज और चलिए मुझे आप बताएगा 1984 पारलिंपिक गेम्स में एक व्यक्त नहीं जीते हैं इन ही पारलिंपिक में 1984 में उन व्यक्ती का नाम बताएगा आपको वीडियो में आगे मिलेगा तो चलिए कॉमेंट करके बताएगे के वो वस एक परसंट ववन दो फर्स्स इंडियन जोन्होंने एक ही एक ही पारलिंपिक गेम में मल्टिपल मेडल जीते और वो यही व्यक्ती हैं जोना ना 1984 गेम्स में जीते हैं जल्दी से कॉमेंट करें फिर 1988 से 2000 तक 2000 तक यानि कि 2000 वाले गेम्स को हम इंक्लूड करते हुए हमने कोई भी मेडल्स नहीं जीते हैं ठीक है देवर नो मेडल्स इन दिस दूरेशन अब कहानी आगे चलती है 2000 से 2000 के बाद 2004 वाले पैरलिम्पिक्स आते हैं और यहां पे हम दो मेडल्स जीत करके लाते हैं एक गोल्ड होता है और एक ब्रॉंज होता है गोल्ड यहां पे देवेंद्र जाजरिया जीतते हैं और देवेंद्र जाजरिया जावलिन थ्रो में जीत करके लाते हैं भाला फेकने में ठीक है तो जाबलिन थ्रो जाजरिया साब और अभी भी यह रेप्रेजन करते हैं इंडिया को फिर 2012 की बाद आती है इंडिया एक इसके बाद आता है 2016 रियो औलंपिक्स या रियो पैरलिम्बिक्स हम क्यूक्षपड पढ़ रहे हैं रियो में हुए थे है तो 2016 रियो गेम्स में हमारे पास 4 मेडल्र आते हैं दो gold, एक silver, एक bronze, gold important है जानने, तो एक gold लेकर के आते है मरियपन थंगवेलू, इनको अब आप जानते होंगे, न्यूस में बहुत बार हमने इनको पढ़ा है, और इस बार जो ही Tokyo 2020 Paralympics होने वाले थे, इसकी opening ceremony में flag bearer यही होने वाले थे, लेकिन because of health issues, फिर किसी और व्यक्त के अंदर हो, इनको sports field का सबसे highest honor भी मिला है, कौन सा है वो award, बताएंगे, चली बताएए, ध्यान चंद खेल रखने, ठीक है, सबको बताएब, ओके रहने दीजे, फिर, फिर दूसरे व्यक्ति, जिन्होंने gold जीता 2016 Rio Paralympics में, वो है, देवेंदर जाजरिया जी, इन्होंन gold medalist रहे चुके, जावलिन थ्रो के अंदर, और मरिया पन्थंगवेलू रहे चुके, एक बार gold medalist, किस में, long jump में, very good, ठीक है, अब हम आते हैं 2020 Summer Paralympics पे, तो इस बार जो Paralympics हुए थे, कहां हुए थे, टोक्यो में हुए थे, उनकी थोड़ी बहुत एक बार briefing देख लेत So, यह थे 16th edition of Paralympics, 16th edition था, हर एक चीज जो इहां लिखे है, वो इंपोर्टन थे, 16th Summer Paralympics Games थे, तो एक Summer Games होते हैं, एक Winter Games होते हैं, यह 16th edition of Summer Games था, इस बार यह तोक्यो में हुए था, और्गनाइज किया थे, International Paralympics Committee ने यही और्गनाइज करेगी हर और, Official Mascot, यह जो आपको दिख रहा है, यह Official Mascot, it was known as Someti, Someti, आप चलिए, यही पर अगला question आपके लिए हारा है, Olympics का, यह तो हम Paralympics पढ़ रहे हैं, Olympics का Official Mascot, किस नाम से जाना गया, 2020 Olympics का Official Mascot, जैसे Paralympics का Someti, और Normal Olympics का, किस नाम से जाना गया, जल्दी से मझे आप बताएंगे, चलिए, और मोटो क्या था, United by Emotion, United by Emotion, चलिए, अब हम बात करते हैं, 2020 Summer Paralympics में, इंडिया का Performance किस तरह का रहा, तो, और उससे जड़ेवे कुछ important points, जो examination point of view से, तवज्जो या बिटेच रखते हैं, so, सबसे पहले, इंडिया ने कितने medals जीते हैं, Tokyo Paralympics में, 19, 19, 1 less than 20, हैना, ए 586, क्या है 586, जैसे 786 एक बहुत, 586, 786 एक बहुत, religiously significant number माना जाता है, इंडिया की एक particular community के लिए है, world की, not just India की, so, इसी तरह से 786 नहीं है, यह 586 है, मिलता चुलता ही है, फोड़ा दिमांग में रहे का शायद, 586, 5 gold, 8 silver, 6 bronze, 5 gold, 8 silver, 6 bronze, 586, और इनको total आपने किया तो, 19 medals हो जाते है, ठीक है, यहाँ पर लिखे हुए है, चलिए, अब कुछ additional बाते हैं, जो examination point office हो जाने ज़र रहे हैं, टेक चन्थ, फ्लाग बेरर कौन थे, यानि कि जो opening ceremony हुई Tokyo Paralympics की, तो इंडिया की तरफ से फ्लाग बेरर जो पूरे contingent को लीड करते हैं, कि हम हैं पूरा contingent जो participate करेगा, तो फ्लाग बेरर opening ceremony में रहे, टेक चन्थ, चलिए, बताये कॉमेंट करके, कि यह कौन से sport के अंदर गए थे, Paralympics में, ठीक है, चलिए, फिर closing ceremony जब हुई, जब सारा Paralympics नी पढ़ गया, और closing ceremony होती है, वाइंडिंग अप होता है, तो उस समय बोलते हैं और उसको थ्रो किया जाते है, तो शॉट पट और अवनी लेख रहा है, इसे शूट, तो यह closing ceremony में फ्लाग बेरर थी, दोनों याद रखेंगे, आप टेक चन्थ, अवनी लेख रहा है, जो हमारा theme song था Paralympics का, वो क्या था, करदे कमाल तू, अनुराग ठाक उर जी ने इसको लॉंच किया था, जो उस समय और अभी भी union sports minister है, ठीक है, फिर India participated in 9 sports, हमने total 9 sports के अंदर Paralympics में participate किया, और total कितने athletes ने पारिसिपेट किया, 54 ने पारिसिपेट किया, ठीक है, अब हम आ जाएंगे, एक और important fact पे और फिर medals पे चलेंगे, तो एक important fact कि इस बार Paralympics में, यानि 2020 के अंदर, दो गेम्स ने डेब्यू किया, Paralympics में, ठीक है, एक था Badminton, दूसरा था Taekwondo, अभी तक Badminton Paralympics में नहीं खेला जाता था, Taekwondo भी नहीं खेला जाता था, इस बार ये दोनों introduce हुए, और दो गेम्स बाहर किये गए, कौन से दो गेम्स बाहर किये गए, Sailing and Seven-Aside Football, ये दो चीज़ें हटा करके, Badminton और Taekwondo इंटर्यूस किया गया, ठीक है, अब हम आते है, Medal Winners पे, ये लिस्त आपको कही जगे मिल जाएगी, निउस्पेपर्स में कही जगे थी, बहुत से साइट्स पे मिल जाएगी, बहुत से चानल्स मिल जाएगी इसको थोड़ा सा दिमाग में स्टोर करने में, बस I will try and help you, बाकी available तो हर इंफोमेशन हर जगे है, चलिए, so Gold Winners, कितने Gold Medals है हमारे पास, 5, 5 Gold Medals है न, तो अब उन 5 Gold Medals में से, देखे, एक आया जावलिंग थ्रो में यानि भाला फेगने में, और किसने जीता, Until सहाब, सु उसका अंत हो जाएगा, तो आपसे सवाल कैसे पूछा जा सकता है, कितने Gold आए इंडिया के पास, या फिर जावलिं के अंदर किसने Gold Medal जीता, या सुमित अंतिल ने कौन सा Medal जीता, इस तरह से सवाल पूछे जाएगे, तो आपको पता होना चाहिए, पहली चीज, कि 5 Gold Medals ल में ये जीता, और World Record भी बनाया, 68.55 मीटर तक भाला फेकने का, फिर प्रमोध भगत, प्रमोध भगत जी, ये बैडमिंटन में इन्होंने Gold Medal जीता, और इंडिया का पहला Medal रहा ये बैडमिंटन में, पैरलिंपिक्स में, जाहिर सी बात है, क्यों? क्योंके पैरलिंपिक्स म हमें दो Gold Medal मिले हैं बैडमिंटन के अंदर, एक प्रमोध भगत जी ने जीता है, और एक क्रिशना जी ने जीता है, क्रिशना नागर, ठीके? कैटिगरीज अलग-अलग होती है, डिसिबिलिटीज की, उसके हिसाब से इविंट्स होते हैं, तो आप सोचेंगे, दो Gold Medal कैसे, तो इविंट्स अलग-अलग होते हैं, ठीके? सो एक रहा हमारा क्रिशना नागर जी के द्वारा जीता गया, बैडमिंटन, तो क्रिशना भगत, क्रिशन जी भगवान है, क्रिशन जी के भगत, क्रिशन और उनके भगत ने मिलकर के बैडमिंटन खेला और जीता, यह आप छ आजिस्थान में लोकल भाषा में गर्दन को नार बोलते हैं, नार हिला दो नार हिला दो टाइप्स नारवाल तो आप चाहें तो इससे याद रख सकते हैं, कि अगर आपको शूटिंग टारगेट करना है धंग से तो आपकी नार यानी गर्दन एक थोड़ी सीधी रहनी चाहिए, तो नार या गर्दन का थोड़ा से असोसिएशन कर सकते हैं, किसी के गर्दन पर आपने गोली चला दी, म एक आगया शूटिंग के अंदर नारवाल साहब और एक आगया अबनी लेखरा जी, शूटिंग में भी दो हैं, ठीक है, एक तो हो गए नारवाल साहब और दूसरी हो गई अबनी लेखरा, अबनी लेखरा पहली फीमेल बन जाती हैं, गोल्ड मेडल जीतने वाली, अबनी में भी दो हो गए और एक जावलिन थ्रो में हो गया आपनी लेखरा के बारे में देख लीजेगा इन्होंने दो मेडल जीते हैं सिरफ गोल्ड नहीं जीता इन्होंने ब्रॉंज भी जीता है तो हम जो 586 बोल रहे हैं तो अपनी यहां भी और अपनी इस 6 में भी है ठीक है इन इस सेकंड इंडियन बन जाती है मल्टिपल मेडल जीतने वाली सेम पैरालिम्पिक्स में यानि की भाई जैसे जाजरिया साहब है उन्होंने भी दो मेडल जीते हैं दो गोल्ड जीते हैं लेकिन उन्होंने अलग-अलग पैरालिम्पिक्स में जीते थे हैं लेकिन अवनी ल अलिम्पिक में तीन मेडल जीते थे और वो कौन थे अब नाम आ रहा है जोगिंदर सिंग सोधी साहब जोगिंदर सिंग सोधी साहब ठीक है और इन्होंने 1984 गेम्स के अंदर तीन मेडल जीते थे एक सिल्वा दो ब्रॉंज ठीक चालिए फिर अबनी लेखरा स्टेट की ब्रै भीन में लेकर किया है चलिए सो इसके साहथ हो जाते हैं गोल्ड मेडल कम्री फिर आथे इसल्व जीते हैं इंडिया ने 586 तो एट एट इसल्वर मेडल जाएँगे जल्दी देखते हैं सबसे पहले टे मेडल जीतती है तो बहुत सीधे सीधे टिप्स पर याद होना चीए नंबर comparatively कम होगा पैरलिम्पिक के अगर मैं बात करूँ है ना सो पैरलिम्पिक में एक अवनी लेकर आपको नाम बिल्कुल मुजबानी याद होना चाहिए दूसरा आपको याद होना चाहिए भाविना बेन पटेल का याद होना चाहिए ठीक है फिर हम बात करते हैं मरिापन थंगवेलुजी यह लॉंक जंप के है और इनको सिल्वा मिला ठीक है फिर हम आ जाते हैं जावलें थ्रो जो मैंने आपको बताया था जहाजरिया साभ यह भाला फेकने में जावलें थ्रो में फिर योगेश कथुनिया योगेश कथुनिया साभ यह discuss thro वो जो ऐसी एक disc होती है और उसको फेका जाता है ना और वो आगे तक जाती है So discuss throw के अंदर ही silver लेकर के हैं कैसे याद रखोगे पहले उन्होंने बहुत योग किया योग एकदम ध्यान करके और फिर उन्होंने discuss throw किया है So discuss throw में योगेश कतुनिया साहब तो योग से आप योगेश ध्यान रख सकते हैं आसा हिंट साबित हो सकता है examination में हमें help करने के लिए उसके बाद हमाते हाई जंप तो देखे हाई जंप में हमारे पस दो silver medal आए एक था निशाद और दूसरा था प्रवीन So निशाद कुमार प्रवीन कुमार दोनोंने हाई जंप के अंदर silver medal लिये है निशाद प्रवीन दोनों उचे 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 उचल रहे है बस तोड़ा सही धान रखेंगे निशाद और प्रवीन फिर उसके बाद हम आ जाते हैं badminton तो आप देखे बाद मिन्टन में हमें दो तो gold मिले थे याद है Krishna Bhagat Right अब एक silver है तो देखो बाद मिन्टन में हम जब सर्व करते हैं सू और सामने वाले ने उसी पर smash दे दिया हास सू हास तो सुहास यथिराज सुहास यथिराज लेखर किया है silver I know funny weird अजीब सा है लेकिन से याद रहेगा सू और हास तो आपको silver medal बाद मिन्टन में किस ने जीता 2020 Paralympics में तो सुहास यथिराज जी ने ये रहे और फिर आते हैं सिंग राज अधाना साहब सिंग राज अधाना ये भी shooter है दो medal इंडिया के लेनों ने लिए एक silver और एक bronze सिंग राज अधाना अभनी लेकरा गोल्ड लेकर के आए और सिंग राज अधाना साहब सिल्वर और bronze लेकर के आए ठीक है चलिए तो 586 ये 5 हमने कर लिये थे ये 8 हमने देख लिया इस 5 में भी एक bronze जीता था यानि यहाँ इस 6 में से 1 अभनी हो गई अभनी लेकरा और इस 8 में भी एक bronze छुपा हुआ है कौन? सिंग राज अधाना साहब तो ये यहाँ एक ये हो गया तो आप हमें 4 bronze देखने है पुल मिला की क्योंकि एक एक हमने पहले ही देख लिया अभनी और अधाना साहब का ठीक है जल्दी से एक क्विक रिकाप चाहिए सिल्वर मेडलिस का तो देख लो भाविना बेन पटेल टेवन टेनिस की हो गई उसके बाल मरियपन थंगवेलू लॉंग जंप के है जाजरिया साहब जाबलिन थ्रो और योगेश कथूनिया डिसकस थ्रो हो गए फिर निशाद और प्रवीन हाई जंप हो जाते है सू, हास यह ना बैड मिंटल और सिंग राज धाना साहब शूटिंग दो मेडल लेकर के है फिर हम आते हैं ब्रॉन्स विनर्स जो चार बचे है तो सबसे पहले आप देख लीजे सुन्दर सिंग गुर्जर ये भी जावलिन थ्रो करते हैं तो देखो जावलिन के अंदर हमें तीन मेडल्स मिले इस बार एक हमारा रहा अंतिल साहब जो गोल्ड लेकर के आये थे जाजर या साब जो सिल्वर लेकर के आये थे और अब सुन्दर सुन्दर सिंगोर जर्जी तो इन्होंने भी बहुत सुन्दर थ्रो किया तो ये तीनों नाम आप याद रखेंगे एक गोल्ड, एक सिल्वर, एक ब्रॉन्स हमारे पास पारलिंपिक्स में आया था फिर शरद कुमार हाई जम्प निशाद और प्रवीन जी ने हाई जम्प में सिल्वर दिया हमें और वेरी गुड शरद कुमार शरद कुमार जी इनको भी बहुत सर्दी लग रही थे और उंचा-उंचा कूता हो ठीक है कैसे बिए जम्प के लिए निशाद और प्रवीन को सिल्वर मिला है और शरद कुमार जी को तीनो कुमार है और इनको हाई जम्प में ब्रॉंज मिला है फिर हम देखते आर्चरी में तीरंदाजी आर्चरी एक ही मेडल आया हमारे पास और वो है ब्रॉंज मेंडल और कौन लेकर के आये है हरविंदर सिंग जी हरविंदर सिंग जी ठीक है तो इन्होंने हरा दिया अब ही ब्रॉंज लेकर के आगे है बाकियों को तो हरविंदर सिंग जी आर्चरी में ब्रॉंज लेकर के आये है फिर हम आते हैं badminton, badminton में manoj sarkar, manoj sarkar, तो देखो badminton में 2 gold हमारे पास पहली थे, krishna bhagat, पिर एक silver था हमारे पास, किसका? suhaas, और ये है bronze, bronze में sarkar, sarkar, तो krishna bhagat, suhaas, sarkar, ये 4 हमारे पास badminton medals रहे, ये हो जाते हैं हमारे 4 bronze, और 2 और कॉन से हैं? अवनी लेखरा और स इंग्राज अधाना साहब, so with this, बहुत एक छोटा सा crisp video लाने की कोशिश किया आपके लिए, जितने भी important facts और information हो सकती है, वो सब इसमें incorporate की है, और एक last message इस video का आपके लिए छोड़ाए, you are never a loser until you quit trying, तो कभी भी try करना मात छोड़िये, because आपकी जीत आपकी trying में है, and I really hope यह video useful लगा होगा, do let me know in the comment section, अगर कोई doubt query है, words of appreciation, points of improvement, some video request, जो भी कुछ हो, जो भी बात्चीत करने हो, comment section is there, I do read your comments on a regular basis, so until we meet next, take very good care of yourself, and keep trying, bye.